किसान भाइयों, यदि आपके फसल के अंदर Leaf miner का अटैक है और आप दवाइयाँ डाल रहे हो, बार बार दवाइयाँ डाल रहे हो, आपको अच्छी दवाई डालने के बाद सात आठ दिनों के लिए तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिल जाता है, लेकिन फिर से Leaf miner का अटैक हो जाता है, फिर से एक अच्छी वाली दवाई, फिर से सात आठ दिन, और यह चक्र चलता रहता है। और इसी कारणवश आप अन्य चीजों के ऊपर फोकस नहीं कर पाते हो, जैसे कि क्वालिटी हो गया, वेट हो गया, प्रोडक्शन हो गया। तो इन सभी चीजों के ऊपर फोकस करने के लिए आपको Leaf miner से तो छुटकारा पाना ही होगा, वो भी एक एप्लीकेशन के अंदर तीस दिनों के लिए। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको सचमुच का ये तीस दिनों वाला फॉर्मूला बताने वाले हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक मिल जाता तो बहुत मजा आ जाता। चलिए शुरुआत करते हैं तीस दिनों के लिए Leaf miner की छुट्टी कैसे करें। तो सबसे पहला फॉर्मूला है हमारा स्प्रेइंग का। तो जो हम स्प्रेइंग करते हैं Leaf miner के लिए, उसके अंदर कार्य कैसा होता है ये देखेंगे, और बाद में देखेंगे कि भाई ड्रेंचिंग के अंदर कार्य कैसा होता है और उससे Leaf miner का अटैक जो होता है उससे कंट्रोल कैसे हो सकता है ये भी देख लेंगे। Leaf miner का दोनों का कंपैरिजन करेंगे और फिर बाद में आपको बताएंगे कि भाई तीस दिनों के लिए आपका Leaf miner का छुट्टी कैसे होता है। तो जो भी दवाइयाँ होती है उन दवाइयों का जब आप अपने फसल के ऊपर स्प्रेइंग करते हो तो उसके अंदर जो Leaf miner होता है उस Leaf miner के अंदर जो भी स्प्रेइंग वाली जो दवाई होती है, अगर उसके अंदर ट्रांसलेमिनार एक्शन है, यानी कि ऊपर से नीचे की ओर जाने की क्षमता हो, या फिर लो सिस्टमिक दवाई हो, तो ही वो आपके Leaf miner को खत्म करती है। ये दोनों कंडीशन होना चाहिए। इसका मतलब आपका प्रोपेक्स सुपर कर सकता है, जी हाँ कर सकता है, क्योंकि वो कॉन्टेक्ट ट्रांसलेमिनार एक्शन है। लेकिन कॉन्टेक्ट ट्रांसलेमिनार होने से यदि इसी कोने में अगर आपका दवाई गिरा तो इसी कोने का Leaf miner खत्म हो सकता है, इस कोने का नहीं, इसलिए वो भी हंड्रेड परसेंट नहीं है। अबासिन अबामैक्टिन बहुत सारे किसान Leaf miner के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, अच्छा रिजल्ट भी मिल रहा है। तो उनको तीन चीजों के लिए रिजल्ट मिल रहा है अबामैक्टिन का, एक तो थ्रिप्स के लिए भी मिल रहा है, दूसरा माइट्स के लिए भी मिल रहा है, और तीसरा Leaf miner के लिए भी अबामैक्टिन से आपको रिजल्ट मिल रहा है। तो ये एक अच्छा हो सकता है सोर्स। अगर आपने चाइना सोर्स का अबामैक्टिन बुलवाया है तो वो आपको सस्ते में और लॉन्ग टर्म में कार्य करने के लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। लेकिन वो भी ज़्यादा से ज़्यादा आपको पंद्रह दिन, अगर बायोलॉजिकल होगा अबामैक्टिन तो वो आपको पंद्रह दिनों तक रिजल्ट देगा, अगर केमिकल वाला होगा तो दस दिनों तक रिजल्ट देगा, इससे ज़्यादा नहीं देगा। तो स्प्रेइंग एप्लीकेशन में हम जो भी इस्तेमाल करते हैं वो भी हमें पंद्रह दिनों के अंदर ही रिजल्ट मिलता है। तो ऐसा क्या किया जाए? और हाँ, इसके विपरीत जो भी आपका कोरोजन हो गया, आपका बिनविया हो गया, एक्सपोनस हो गया, वो भी दस पंद्रह दिनों के अंदर ही कार्य करते हैं। ये बातें आपको पता होनी चाहिए। तो इसके बाद अभी हम आते हैं ड्रेंचिंग के ऊपर। ड्रेंचिंग में ऐसी कौन सी चीजें इस्तेमाल करें कि जिससे तुरंत आपको Leaf miner के ऊपर हंड्रेड परसेंट कंट्रोल हो जाए। तो भाई देखो, यहाँ पे अलग अलग प्रकार की आप ड्रेंचिंग करते हो, स्लेव प्रो का करते हो, क्लो आपका इमिडा का भी करते हो, एक्टर का भी करते हो, तो उनसे आपको रिजल्ट मिलता है। लेकिन उनसे आपको रिजल्ट सिर्फ प्रिवेंटिव के तौर पर मिलता है। अगर आपके फसल के अंदर अगर Leaf miner नहीं है तो आप एक्ट्रा, इमिडा, एसिटामाप्रिड का ड्रेंचिंग बेझिझक कर सकते हो, स्लेव प्रो का भी ड्रेंचिंग बेझिझक कर सकते हो प्रिवेंटिव के तौर पर। प्रिवेंटिव के तौर पर अगर ऐसी ड्रेंचिंग हो जाती है तो Leaf miner भी आपको 30 दिनों के लिए नहीं आता है। लेकिन क्या हो जब आपके फसल के अंदर Leaf miner मौजूद हो और आपको 30 दिनों के लिए उसका छुटकारा पाना हो, तो उसके लिए आपको सिंपल वाली चीज करनी है कि वेलम प्लेक्सी का आपको क्या करना है, ड्रेंचिंग करना है। जी हाँ, आपने सही सुना, वेलम प्लेक्सी का ड्रेंचिंग अगर आप करते हो तो आपको ये जो आपका Leaf miner है इससे आपको 30 दिनों के लिए छुटकारा तो मिलेगा ही मिलेगा। बोनस में आपको अलग-अलग प्रकार की कीटकों से छुटकारा भी मिलेगा। ये वीडियो कोई स्पॉन्सर्ड नहीं है। अगर आपको वेलम प्लेक्सी जैसा कंटेंट वाला दूसरा प्रोडक्ट भी मिलता है आप उसे भी इस्तेमाल कर सकते हो। ऐसा नहीं कि इसके ऊपर ही कुछ बरसात हो रही है, समझ जाओ। तो इसके अंदर क्या आता है वो कंटेंट आप दूसरे प्रोडक्ट में भी देखते हो तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। क्या आता है इसके अंदर, थाइमेथोक्साम आता है जो कि आपके एक्ट्रा के अंदर आता है, और क्लोरैंट्रानिलिप्रोल आता है जो कि आपके कोराजन के अंदर आता है। इसीलिए इसका ड्रेंचिंग करने के बाद यह इतना बढ़िया रिजल्ट दिखाता है कि ये Leaf miner जैसी, बोरर जैसी एलियो को खत्म कर देता है। मैं तो कहता हूँ भाई, अभी देखो यहाँ पे एक पॉइंट समझ लेते हैं कि भाई स्प्रेइंग करते हो तो 10-15 दिनों तक रिजल्ट मिलता है और ड्रेंचिंग करते हैं तो 30 दिनों के लिए आपको रिजल्ट कैसे मिलता है। तो इसका लॉजिक ये है कि भाई साहब आप जो स्प्रेइंग करते हो ना, स्प्रेइंग की तुलना में ड्रेंचिंग का जो डोज होता है ना वो लगभग 2 गुना ज्यादा होता है। तो 2 गुना ज्यादा होने से ये लंबे समय के लिए आपके फसल में कार्य करता रहता है और इसीलिए यह 30 दिनों तक कार्य करता है। अगर वेलम प्लेक्सी का ड्रेंचिंग हो गया है तो अगला ड्रेंचिंग आप 30 दिनों के बाद भी करते हो इंसेक्टिसाइड के तौर पे तो आपको अच्छे रिजल्ट बरकरार रखिए। आपको 2 ड्रेंचिंग का अंतर भी समझ आएगा, बीच में आप ड्रेंचिंग नहीं करोगे तो उससे आपका पैसा भी बच जाएगा, ऊपर आप बार बार स्प्रेइंग का जो भी झंझट है वो भी खत्म हो जाएगा और Leaf miner के साथ साथ बहुत सारे कीटों का कंट्रोल होने के कारण, इलियों का कंट्रोल होने के कारण आपकी फसल भी तंदुरुस्त रह के आप अन्य चीजों के ऊपर अच्छी तरीके से फोकस कर पाओगे। तो वेलम प्लेक्सी के अंदर आपका आपको पता चल गया है कि भाई इसके अंदर एक्ट्रा और कोरोजन का कॉम्बिनेशन दिया कॉम्बिनेशन दिया गया है, तो ऐसा वाला प्रोडक्ट आपको कोई अन्य मिलता है तो उसका भी इस्तेमाल कर सकते हो। अभी रही बात इसके डोज का, तो एक एकड़ के लिए आपको इसका ड्रेंचिंग के लिए 200 ml का इस्तेमाल करना है। प्रिवेंटिव में करते हो तो भाई 100 ml में भी काम होता है, हमने करके देखा है, आप भी करके देख सकते हो टमाटर, मिर्च, बैंगन जैसे फसल के लिए।
तो सौ एम सौ एम एल में प्रिवेंटिव में कार्य होता है और दो सौ एम एल क्यूरेटिव में, मतलब अटैक होने के बाद भी इसका आप इस्तेमाल कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि भाई ये ऐसे लंबे अच्छे रिजल्ट देने वाले वीडियो बहुत रेयर आते हैं। आपका सपोर्ट मिलता है तभी हमें एनर्जी मिलती है ऐसे वीडियो बनाने के लिए। तो कमेंट और शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।